कटी प्याज के नुकसान। पूरा वीडियो जरूर देखें। मानो या ना मानो यह पूर्णतया सत्य है। देर से कटी प्याज का कभी उपयोग ना करें। प्याज हमेशा तुरंत काट कर खाएं। कटी रखी प्याज 10 मिनट में अपने आसपास के सारे कीटाणु अवशोषित कर लेती है। यह वैज्ञानिक तौर पर सिद्ध हो चुका है। जब भी किसी मौसमी बीमारी का प्रकोप फैले, घर में सुबह शाम हर कमरे में प्याज काट कर रख दें, बाद में उसे फेंक दें, सुरक्षित बने रहेंगे। प्याज के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी अवश्य देखें। सन 1919 में फ्लू से चार करोड़ लोग मारे जा चुके थे। तब एक डॉक्टर कई किसानों से उनके घर इस प्रत्याशा में मिला कि वो कैसे इन किसानों को इस महामारी से लड़ने में सहायता कर सकता है। बहुत सारे किसान इस फ्लू से ग्रसित थे और उनमें से बहुत से मारे जा चुके थे। डॉक्टर जब इनमें से एक किसान के संपर्क में आया तो उसे ये जानकर बहुत आश्चर्य हुआ जब उसे ये ज्ञात हुआ कि सारे गांव के फ्लू से ग्रसित होने के बावजूद ये किसान परिवार बिल्कुल बिल्कुल स्वस्थ था। तब डॉक्टर को ये जानने की इच्छा जागी कि ऐसा इस किसान के परिवार ने सारे गांव से हटकर क्या किया कि वो इस भयंकर महामारी में भी स्वस्थ थे। तब किसान की पत्नी ने उन्हें बताया कि उसने अपने मकान के दोनों कमरों में एक प्लेट में छिली हुई प्याज रख दी थी। तब डॉक्टर ने प्लेट में रखी इन प्याज को माइक्रोस्कोप से देखा तो उसे इस प्याज में उस घातक फ्लू के बैक्टीरिया मिले जो संभवतया इन प्याज द्वारा अवशोषित कर लिए गए थे और शायद यही कारण था कि इतनी बड़ी महामारी में ये परिवार बिल्कुल स्वस्थ है, क्योंकि फ्लू के वायरस इन प्याज द्वारा सोख लिए गए थे। जब मैंने अपने एक मित्र जो अमेरिका में रहते थे और मुझे हमेशा स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों पर बेहद ज्ञानवर्धक जानकारी भेजते रहते हैं, तब उन्होंने प्याज के संबंध में बेहद महत्वपूर्ण जानकारी अनुभव मुझे भेजा। उनकी इस बेहद रोचक कहानी के लिए धन्यवाद। क्योंकि मुझे इस किसान वाली कहानी के बारे में कोई जानकारी नहीं थी जब मैं न्यूमोनिया से ग्रसित था और कहने की आवश्यकता नहीं थी कि मैं बहुत कमज़ोर महसूस कर रहा था, तब मैंने एक लेख पढ़ा था जिसमें ये बताया गया था कि प्याज को बीच से काटकर रात में न्यूमोनिया से ग्रस्त मरीज के कमरे में एक जार में रख दिया गया था और सुबह यह देखकर बेहद आश्चर्य हुआ कि प्याज सुबह कीटाणुओं की वजह से बिल्कुल काली हो गई थी। तब मैंने भी अपने कमरे में वैसे ही किया और देखा अगले दिन प्याज बिल्कुल काली होकर खराब हो चुकी थी और मैं काफ़ी स्वस्थ महसूस कर रहा था। कई बार हम पेट की बीमारी से दो चार होते हैं, तब हम इस बात से अनजान रहते हैं कि इस बीमारी के लिए किसे दोषी ठहराया जाए। तब निसंदेह प्याज को इस बीमारी के लिए दोषी ठहराया जा सकता है। प्याज बैक्टीरिया को अवशोषित कर लेती है। यही कारण है कि अपने इस गुण के कारण प्याज हमें ठंड और फ्लू से बचाती है। अतएव प्याज बिल्कुल नहीं खाना चाहिए जो बहुत देर पहले काटी गई हो और प्लेट में रखी गई हो। ये जान लें कि काट कर रखी गई प्याज बहुत विषाक्त होती हैं। जब कभी भी फूड पॉइजनिंग के केस अस्पताल में आते हैं तो सबसे पहले इस बात की जानकारी ली जाती कि मरीज ने अंतिम बार प्याज कब खाई थी।
और वे प्याज कहाँ से आई थी, खासकर सलाद में। तब इस बीमारी के लिए या तो प्याज दोषी हैं या काफ़ी देर पहले कटे हुए आलू प्याज बैक्टीरिया के लिए चुंबक की तरह काम करती हैं, खासकर कच्ची प्याज। आप कभी भी थोड़ी सी भी कटी हुई प्याज को देर तक रखने की गलती न करें, ये बेहद खतरनाक है। यहाँ तक कि किसी बंद थैली में इसे रेफ्रिजरेटर में रखना भी सुरक्षित नहीं है। प्याज जरा सी काट देने पर ये बैक्टीरिया से ग्रसित हो सकती है और आपके लिए खतरनाक हो सकती है। यदि आप कटी हुई प्याज को सब्जी बनाने के लिए उपयोग कर रहे हो तब तो ये ठीक है, मगर यदि आप कटी हुई प्याज अपनी ब्रेड पर रखकर खा रहे हैं तो ये बेहद खतरनाक है। ऐसी स्थिति में आप मुसीबत को न्योता दे रहे हैं। याद रखें, कटी हुई प्याज और कटे हुए आलू की नमी बैक्टीरिया को तेजी से पनपने में बेहद सहायक होता है। कुत्तों को कभी भी प्याज नहीं खिलाना चाहिए क्योंकि प्याज को उनका पेट का मेटाबॉलिज्म कभी भी नहीं पचाता। डैश कृपया ध्यान रखें कि प्याज को काटकर अगले दिन सब्जी बनाने के लिए नहीं रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत खतरनाक है। यहाँ तक कि कटी हुई प्याज एक रात में बहुत विषाक्त हो जाती है क्योंकि ये टॉक्सिक बैक्टीरिया बनाती है जो पेट खराब करने के लिए पर्याप्त रहता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।